हम कौन थे, क्या हो गए हैं, क्या होंगे अभी, आओ विचारे आज मिलकर ये समस्याएँ सभी। कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि हमारा अतीत कितना गौरवशाली है और आज हम सब एक कोने में खड़े हैं। हमारा अध्यात्म, हमारा दर्शन से पूरा दुनिया प्रकाशमान है और हम दूसरे के अनुसरण करने में लगे हैं। यह एक चिंतनीय प्रश्न है। The point where the Western philosophy ends, from which point the Indian philosophy start. नमस्कार दोस्तों, जय जिनेंद्र। आज भगवान महावीर जयंती है। इस अवसर पर हम eklavya vidhyagram की तरफ से कोटि-कोटि शुभकामनाएं। सदी के महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था कि मैं नहीं जानता पुनर्जन्म होता है या नहीं, पर अगर धरती पर दूसरा जन्म मुझे लेना पड़े तो मैं जैन समाज में लेना चाहूँगा। नमन है भारत के कोने-कोने में बसे जैन भाइयों को, देश के विकास में उनका योगदान को। उनकी जनसंख्या हमारे देश की जनसंख्या का 0.37% है और इनकम टैक्स देने में सबसे आगे 25% है। और उनके राष्ट्र प्रेम, देशभक्ति का क्या कहना, वह मिसाल है। जैसे हमारी अमृत स्वरूपा माँ गंगा अपनी सात धाराओं में अपनी यात्रा आरंभ करती है और गंगा बनकर ही सागर में पहुंचती है, वैसे ही भारत भूमि में जन्मे अलग-अलग मत, विचार, संप्रदाय, सिद्धांत सब अंततः सनातन का ही अंश है। जैन संप्रदाय को भी हमारे लिए, जैन संप्रदाय भी हमारे लिए उतना ही शिरोधार्य है जितना हमारा सनातन। जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर अहिंसा के प्रतीक थे। इनका जन्म बिहार के वैशाली जिले के कुंडल ग्राम नामक स्थान पर 599 ईसा पूर्व में हुआ था। इनके बचपन का नाम वर्धमान था। माता का नाम त्रिशला एवं पिता, अ, सिद्धार्थ थे। श्वेत, श्वेतांबर मत के अनुसार इनका विवाह यशोदा से हुआ था और इनके पुत्री का नाम प्रियदर्शनी था। 30 वर्ष के अवस्था में इन्होंने अपना घर द्वार छोड़कर श्रामणी दीक्षा ली। वे 12 वर्ष तक कठिन परिश्रम करने के बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। जम्बुक नामक स्थान पर ऋजुपालिका नदी के किनारे साल के वृक्ष के नीचे। तब वो अरहंत, जीन, कैवल्य निर्ग्रंथ कहलाए। इन्होंने अपना उप-, उपदेश अर्धमागधी में दिया। जैन धर्म के पांच सिद्धांत हैं: सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अस्तेय का मतलब चोरी नहीं करना, अपरिग्रह, विषय या वस्तु के प्रति लगाव नहीं होना, और ब्रह्मचर्य। जैन आगम के अनुसार मोक्ष प्राप्ति के तीन मार्ग हैं: सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र। ये तीनों सम्मिलित रूप से मोक्ष प्राप्ति के मार्ग हैं, जिसे हम त्रिरत्न कहते हैं। हमारे जैन भाई लोग मैं पर नहीं हम पर विश्वास करते हैं। चमन में रंग और खुशबू मिले तो बात बने, तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो, हम ही हम हैं तो क्या हम हैं। जब वर्धमान अपना घर छोड़कर तपस्या करते हैं और ज्ञान प्राप्त करते हैं तो भगवान महावीर कहलाते हैं। जब सिद्धार्थ अपना घर छोड़कर ज्ञान प्राप्त करते हैं तो महात्मा बुद्ध कहलाते हैं। जब श्री राम चौदह वर्ष वनवास कर फिर अयोध्या आते हैं तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहलाते हैं। जब मोहनदास करमचंद गांधी घर छोड़कर देश सेवा के लिए अहिंसात्मक लड़ाई लड़ते हैं तो महात्मा गांधी कहलाते हैं। कबीरदास ने भी कहा था, कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुकाठी हाथ, जो घर फूके आपनो वो चले हमारे साथ, वो चले हमारे साथ। बिना वैराग किए हुए महान लक्ष्य प्राप्त नहीं किया जा सकता है। संसार के महान लक्ष्य घर बैठकर नहीं प्राप्त किया जा सकता है, बल्कि अपना घर त्याग कर लक्ष्य पर ध्यान टिकाकर किया जा सकता है। मन नियंत्रण का विज्ञान, माइंड कंट्रोल का साइंस दुनिया में सबसे पहले या तो जैन दर्शन में आया या श्री कृष्ण ने गीता में दिया। गीता में श्री कृष्ण कहते हैं, असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैरागेन च गृहन्ते। हे महान बाहु वाले अर्जुन, मन बड़ा चंचल होता है, अभ्यास से मन को भी बस में किया जा सकता है। दुनिया में विवाद का एक ही कारण है, मैं सही और दूसरा गलती, मैं सही और तुम गलत। कुछ रिलीजन यह मानते हैं कि उनका ईश्वर ही सत्य है, उसका, उनका ईश्वर ही महान है, दूसरे का नहीं, दूसरे का गलत है।
मुझे गर्व होता है अपने सनातन धर्म पर, जो इतना तुच्छ नहीं है, इतना संकीर्ण नहीं है। हमारा ऋग्वेद कहता है, एकम सत विप्रह बहुधा वदंती, एकम सत विप्रह बहुधा वदंती। सत एक है, ज्ञानी अपनी सोच से अलग अलग परिभाषित करते हैं। तुलसीदास ने भी कहा है, हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहीं सुनही बहु विधि सब संता। हम नहीं मानते कि कोई गलत है, कोई छोटा है, सब सही है, सब परमात्मा की संतान है। भगवान महावीर ने अनेकांतवाद और स्यादवाद का प्रतिपादित किया, जो आपसी स्वीकार्यता के सिद्धांत पर है। दुनिया में कोई भी विचार पूर्ण नहीं होता है, आप अपनी जगह पर सही हो सकते हैं। बहत्तर वर्ष की आयु में बिहार के पावापुरी में कार्तिक कृष्ण अमावस्या के दिन महावीर निर्वाण प्राप्त किए, लेकिन उनका सिद्धांत दुनिया में जब दुनिया जब तक रहेगा तब तक रहेगा, तब तक रहेगा। अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद। हम्म।